हालो गाइस इन दिस वीडियो हम एक सॉल करेंगे एक प्रॉडम को अगर आप किसी भी डिवाइस को कनेक्ट करना चाहते हैं जो भी USB में अवेलेबल है और आप उसे ब्लुटूथ में चेंज करना चाहते हैं तो आप इस डॉंगल का यूज कर सकते हैं यह है ब्लुटूथ ड से दिवी तो हम हम अभी कोई भी डिवाइस है हमारे पास अभी यहां पहे एख फिलिप्स के स्पीकर और आप देख सकते हैं यहां पर मल्टि मीडिया स्पीकल सिस्टम है यह वारलेस नहीं है मिनस ब्लुटूथ पर भी पर नहीं करते हैं हम इस डॉंगल को यूज करके इस इसे Bluetooth पे work करा सकते हैं तो हम कोसिस करते हैं इस device के साथ इस को connect करने के लिए जैसे कि मैं आपको पहले ही Bluetooth पे ही लेके जाऊंगा और उसके बाद इसे connect करेंगे ओके तो यह हमारे Clips के speaker है और अब हम इस dongle को यहां भी use करते हैं तो निकालते हैं यह कुछ ऐसा दिखाई देता है काफी छोटा है यह डोंगल तो हम इसे यहां पे USB के options है और other options भी यहां पे आपको दिखाई देता है तो यहां पे USB है यहां पे ST option है तो हम USB के option में इसे put करते हैं इसमें आप screen पी देख पा रहे हैं यहां पी पीटी डोंगल अवैलबल है जिसको हम connect कर पाएंगे और यह connected हो चुका है इसके बाद हम यहां पे इसका source change कर देंगे अब यह Bluetooth के द्वारा connect हो चुका है डिवाइस के साथ यहां पे connected है तो अभी यह device connected है और हम इसे YouTube पे play करके एक video आपको दिखाते हैं इस वीडियो में चंडिकार तो चंडिकार के बारे में तो बहुत सुना होगा अलांके मॉल इसकी बहुत बड़ी पहचान है तो आप देख पाएं कि इस तरीके से यह वर्क करता है और एक किसी भी Bluetooth डिवाइस में चेंज कर सकता है इस USB के जरिए आप किसी भी speaker को Bluetooth speaker बना सकते हैं This is very small video if you find this video is helpful to you please like this video and subscribe this YouTube channel thank you for watching this video So if you find this video is helpful to you please like this video and subscribe this YouTube channel and I will come with a new video like this and stay tuned on this YouTube channel thank you for watching this video and giving your precious time meet you in the next one